नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। बीएसएफ ट्रेडमैन परीक्षा इतिहास टॉप 350 क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट 2 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग बीएसएफ ट्रेडमैन इतिहास के और कुछ वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है बीएसएफ ट्रेडमैन, और उसका प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो पिछले इतिहास के प्रैक्टिस सेट 1 तक का आप वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें, पहला क्या 31 नंबर 30 तक हुआ था आपका प्रैक्टिस सेट 1 में। तो क्वेश्चन नंबर 31 से शुरू होगा, 30 तक हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर 31 है, चारों वेदों में कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना जाता है? चारों वेदों में ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, ऋग्वेद। क्वेश्चन नंबर 32 है, आर्य लोग निम्नलिखित में से किस देवता की पूजा नहीं करते थे? यहाँ पूछा है नहीं करते थे। वर्षा का देवता इंद्र, सूर्य देवता सूर्य, अग्नि देवता अग्नि, धन देवी लक्ष्मी। तो आर्य लोग जो है किस देवता की पूजा नहीं करते थे? धन देवी लक्ष्मी की पूजा नहीं करते थे आर्य। क्वेश्चन नंबर 33 है, वैदिक युग में ग्राम समूहों को क्या नाम दिया गया था? ग्राम, जन, बीस या सभा। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, बीस। यानी वैदिक युग में ग्राम समूहों को क्या कहा जाता था? तो इसको कहा जाता था बीस। क्वेश्चन नंबर 34 है, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान वेनसांग भारत की यात्रा पर आया था? कनिष्क, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, हर्षवर्धन के समय यह शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 35 है, निम्नलिखित में से कौन आर्य समाज का एक वर्ण समूह नहीं है? क्षत्रिय, ब्राह्मण, सभाएं, शूद्र। तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, सभाएं जो है आर्य समाज का एक वर्ण या समूह में नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर 36 है, प्राचीन भारतीय राजाओं में इनमें से किसका शासनकाल स्वर्ण युग माना जाता है? स्वर्ण युग माना जाता है। दिया है गुप्त वंश का शासनकाल, नंद वंश का शासनकाल, कुषाण वंश का शासनकाल या मौर्य वंश का शासनकाल। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, गुप्त वंश का शासनकाल। यानी गुप्त वंश के शासनकाल को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, भारत में प्रारंभिक गणतंत्र की रचना किनके द्वारा हुई? भारत में प्रारंभिक गणतंत्र की रचना किनके द्वारा हुई? शाक्यों द्वारा, लिच्छवियों द्वारा या इन दोनों द्वारा या इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर होगा इसमें सी, इन दोनों द्वारा, यानी शाक्यों द्वारा भी और लिच्छवियों द्वारा भी। सी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भगवान बुद्ध का जन्म स्थान क्या था? कपिलवस्तु, लुम्बनी, श्रावस्ती या वैशाली? इसका राइट आंसर बी सही होगा, लुम्बनी में, नेपाल में पड़ता है ये। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, भगवान बुद्ध ने अपना उपदेश धर्म चक्र प्रवर्तन कहाँ किया था? वैशाली में, बोध गया में, लुम्बनी में या सारनाथ में? इसका राइट आंसर डी सही होगा, सारनाथ में। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से प्राचीन भारत का राज्य था? कोसल, मगध, मल्ल एवं अवंती या उपयुक्त सभी? तो इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, यानी उपयुक्त सभी। कोसल भी था, मगध भी था, मल्ल एवं अवंती भी था। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय का सिद्धांत किसने दिया था? वर्धमान महावीर ने, महात्मा बुद्धदेव ने, या सुकरात ने या ईसा मसीह? इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, महात्मा बुद्ध देव ने। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आर्य लोगों के विषय में सही नहीं है? दिया है, दास दस्युओं के मित्रवत व्यवहार किया करते थे, आर्य समाज चार जातियों में बटा था, आर्य कई देवताओं को पूजते थे, आर्य संस्कृत बोलते थे। तो आर्य लोगों के विषय में सही नहीं है ये पूछा जा रहा है। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, आर्य दस्युओं से मित्रवत व्यवहार करते थे, ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, सम्यक विश्वास सम्यक कर्म सम्यक ज्ञान त्रिरत्न नामक उपदेश देने वाले थे। कौन उपदेश दिए थे? वर्धमान महावीर, महात्मा बुद्ध, आदिनाथ या चैतन्य महाप्रभु? इसका राइट आंसर ए सही होगा, वर्धमान महावीर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, बुद्ध किस कुल के थे? बुद्ध जो है किस कुल के थे? शाक्य, लिच्छवी, शाक्य लिच्छवी दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ए सही होगा, बुद्ध जो है शाक्य कुल से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, वर्धमान महावीर के मूल उपदेश जिन चौदह जिल्दों से संकलित थे उन्हें किस नाम से पुकारा जाता था?
उत्तर, पूर्व, चतुर्दशिक या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा इसमें बी, पूर्व। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, वर्धमान महावीर का देहावसान कहाँ हुआ था? तो वर्धमान महावीर का देहावसान कहाँ हुआ था? वैशाली में, राजगिरी में, पावापुरी या मिथिला। इसका राइट आंसर होगा आपका सी, पावापुरी में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, वर्धमान महावीर कब और कहाँ जन्मे थे? ईसा पूर्व छठी शताब्दी में वैशाली में, ईसा पूर्व छठी शताब्दी मगध में, ईसा पूर्व पांचवी शताब्दी कौशल में, ईसा पूर्व सातवीं शताब्दी पटना में। तो इसका राइट आंसर ए सही होगा, ईसा पूर्व छठी शताब्दी वैशाली में महावीर का जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, जैन धर्म निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा देता है? सम्यक विश्वास, सम्यक ज्ञान या सम्यक क्रिया एवं जीव की हत्या की मनाही या उपयुक्त सभी सत्य है। इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, उपयुक्त जो है सभी सत्य है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, जैन धर्म के संस्थापक महावीर किस कुल के थे? जैन धर्म के संस्थापक महावीर किस कुल के थे? लिच्छवी, शाक्य, मल्ल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा इसमें किस कुल के थे ये पूछ रहा है, तो इसमें राइट आंसर होगा ए, लिच्छवी कुल के। क्वेश्चन नंबर पचास है, महात्मा बुद्ध ने जिस मार्ग पर चलने का उपदेश दिया उसे कहते हैं सम्यक मार्ग, अष्टांगिक मार्ग, संन्यास मार्ग या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर बी होगा, अष्टांगिक मार्ग। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्नलिखित में से बुद्ध की कौन सी शिक्षा नहीं है? दिया ऑप्शन, यह संसार दुखों से पूर्ण है, या मानव को अपने आप को इच्छाओं से मुक्त करना चाहिए, या अहिंसा, या एक इष्ट की आराधना। इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, एक इष्ट की आराधना। क्वेश्चन नंबर बावन है, बौद्ध धर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं कहा जा सकता? दिया है, बौद्ध धर्म ने भारतीय जीवन के कई पहलुओं को प्रभावित किया, या बौद्ध धर्मियों ने अनेक सुंदर चैत्यों, विहारों, स्तूपों का निर्माण किया, या बौद्ध भिक्षु भारतीय संस्कृति विश्व के अन्य लोगों में ले गए, या बौद्ध भिक्षुओं ने कई देश जीते। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा डी, बौद्ध भिक्षुओं ने कई देश जीते, ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, वैदिक धर्म के होते हुए भी बौद्ध और जैन दोनों धर्मों के सफल प्रचार प्रसार का कारण क्या था? दिया ये धर्म वेद के सिद्धांत को मानते थे, ये धर्म कर्मकांड और आडंबर पर जोर देते थे, इन धर्मों ने ईश्वर के एकत्व को जोर दिया, या वैदिक धर्म की तुलना में ये धर्म सरल थे। तो इसका राइट आंसर डी वाला सही होगा, वैदिक धर्म की तुलना में ये धर्म जो है सरल थे। क्वेश्चन नंबर चौवन है, नंदवंश का शासन कहाँ था? मगध में, पंजाब में, राजगृह या कोसल में? इसका राइट आंसर ए सही होगा, मगध में। क्वेश्चन नंबर पचपन है, मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? अशोक, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त या कौटिल्य चाणक्य ने? इसका राइट आंसर बी होगा, चंद्रगुप्त मौर्य ने। वास्तविक संस्थापक यही था। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, चंद्रगुप्त मौर्य को किसने प्रशिक्षण दिया था? बुद्ध, महावीर, कौटिल्य या इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर सी होगा, कौटिल्य ने। क्वेश्चन नंबर संतावन है, चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत की यात्रा पर आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, समुद्रगुप्त, कनिष्क या चंद्रगुप्त प्रथम? इसका राइट आंसर ए सही होगा, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, 326 ईसा पूर्व में पंजाब पर किसने आक्रमण किया? चंद्रगुप्त मौर्य, अलेक्जेंडर सिकंदर, सेलुकस या बिंदुसार? इसका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, अलेक्जेंडर या इसी को सिकंदर कहा जाता है, अंठावन का बी। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, मगध को धनाढ्य और शक्तिशाली बनाने में किस प्राकृतिक वरदान का योगदान था? यह एक केंद्रीय स्थान था, वह समुद्र के पास था, वहाँ लोग लोहे का भंडार था, उपयुक्त सभी सुविधाएं थी। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा उनसठ का सी, वहाँ लोहे का भंडार था। क्वेश्चन नंबर साठ है और अंतिम क्वेश्चन है, यानी आज के लिए साठ क्वेश्चन, इसके बाद कल से फिर इकसठ नंबर पर आएगा क्वेश्चन। स्वप्नवासवदत्ता नामक ग्रंथ की रचना की थी भास, कालिदास, भवभूति या हर्षवर्धन? इसमें आपका राइट आंसर होगा ए, भास ने। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।